अपर ले बुले जै जिया राम, राधे राधे बच्चों के उजर पुरिशे, देद, आयू और अच्छे स्वास्ते के लिए कोई मादा के ब्रत किये जाते हैं और ऐसा माना जानता है कि जिस्त्रियों के बच्चे नहीं है कि डिए संदार दंपती है जो अगर वो स्तरिया पुई मादा दव्रत करें तो पुई मादा की करपासे नहीं संदार की ब्रती होती है आप पुई मादा दव्रत कैसे रख सकते हैं उसकी पूजा भी देखिया है तो पुई मादा की कता सुना देवाली है तो आप जहें तो जहां भी आपने पूजा करें होगी आप पुई मादा की कता सुना देवाली है तो देखिये इस तरह से आप अपक्ति पे या ठाल के इस तरह से पहले स्वास्तिक माद लें उसके बाद कुछ दावे रखे हैं आसंदे भगान को और फितरन पकी भगवान को दिराजमन करें अपनी कता में और पिर आप कता में शुरू करें और जितने की जने कता सुने होंगा न सब अपने नाम कर लोटा जरूर के इचल देने के लिए रोटेवे स्वास्तिक बाद ले, कलावा बाद ले और उसके बाद हम लोग अधा सुनते हैं जाओ लुटन बाद हो और लिए रोटे कहना हैं जो वहां जात हो अदूर सुनते हैं तो प्ट्रो पुछर को को हुपने आदे हैं पुछर को पीच में थाल में कर दोपने तापक पुछर सुनते हैं बढ़ चुछा लोगेवारी जिस्ट सब्स्काराद्राद मेरी टूछाल बनात खांड हाँ पार नगी पार हाँ और पीछिव लोगेवारन दॉटीय मेर लेंगे खुछा हाँ बाद आपनी कहानी शुल करेंगे और आप जब में कहानी सुनते हैं तो पीछ विच में कहानी सुनते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि आप कहानी द्याद से सुन रहे हैं आप सून इगए हैं जिसके एक साथ बेटे थे साथ फोई ततर एक बेटी थी तीडिए तिवाली से पहले हैं अस्ट्वी हो, सातों बोवें अपनी प्लोथी ननन के साथ चल्डल में खदान से पितिरे खूद रही थी, वही स्याओं की माती मिली कूपते समें ननन के हाथों से इस तिरिका बच्छा कर देया, स्याओं माता कूपते के नननों तेरी कूप बादोगी, अपनी सातों खाफियों से पूली, इस तुमें से कोई मेरे बदले अपनी कूप बनवालो, सभी भावी ने अपनी कूप बनवाने से इकार कर दिया, पर अदूर छोटी भावी सोचे रगी, कि यदि मैं कूप नहीं बनवाऊगी, तो सबसुची नराज होंगी, ऐसा विजार कर, ननन के बदले, मैं छोटी भावी ने ही कूप बनवाली, इसके बाद जब उससे जो नड़का होता, उस साब दिन बाद मर जाता, एक दिन उसने पंडित को पुला कर पुझा, कि तेरी संतान साथे दिन क्यों बर जाती है, तब पंडित ने कहा, कि तुम सुराही गाए के इस पूजा करो, सुराही गाए स्याव माता की भाई ली है, वेह तेरी कोप जोए, तब पेरा बच्चा जीएगा, इसके बाद, वेह भाई प्राते काल उठकर चुपचा, सुराही गाए के लीचे सफाई आदे कर रही है, वो माता बोली, कि आजकर कौन है, जो मेरी सेवा कर रहा है, तो आज देखूगी, वो माता पूट तड़के उठी, क्या देती है, कि एक सावुकार के बेंटे की बोग, उसके लीचे सफाई आदी कर रही है, वो माता उससे बोली, मैं तेरी सेवा से तसर, इच्छा नसा, चाहे जो वर्मान ले, तब सावुकार के बोग बोली, कि स्यावु माता, तुम्हारी भाईले हैं, और उन्होंने मेरी कोग बाद रखी है, सो मेरी कोग बोला दो, वो माता ने का, अच्छा, अब दो माता समुगर पाद, अपनी भाईले के पास, उसको लेकर चल पड़ी, रास्ते में गड़ी दोख थी, सुबे दोखो एक पेड़ के लिचे बैठ करी, थोड़ी देये में एक साव आया, और उसी पेड़ पर गरोर पंखनी का बच्चा था, साव उसको डसने लगा, तब सावकार के बोले साव माता धाल के नीचे दवा दिया, बच्चे को बचा ठूड़ी देया में गरोरी पंखनी आये, तो राकों पढ़ाने करत सावकार के लोगे जोच माने लगा, तब सावकार में बोले कि मैंने तेरे बच्चे को नहीं माला, बलकि साव तेरे बच्चे को डसने को एथा, मैंने तो उससे तेरे बच्चे की रक्षा की है, यह पर बिठाया, स्याव माता की पास मुचा दिया, स्याव माता उने थेकर भूली कि आप हैं, बहुत देनों में आई, फिर कहने दगी कि मैं मेरे सिर में चूप पड़ रही हैं, तब सुलाही से कहने पर सावकार की लोगे सुलाही की जोए निकाल दी, इस पर स्याव माता का स पर एक बेटा देन, साथ बेटे कहा से लोगे, स्याव माता को ली वचन दिया, वचन से लेओ, तो दो भी के कुट पार का करेओ, जब सावकार की लोगे बोली, मेरी कूप तुलाही